हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं lauki ki bhujiya recipe जो बहुत टेस्टी बनती है और जल्दी ही गल कर तैयार हो जाती है। बहुत लोगों के साथ क्या होता है, लौकी लेकर आ जाते हैं एकदम टाइट वाले, वो अच्छे से गलती नहीं है। तो मार्केट में जब भी आप जाइएगा तो लौकी को चेक कर लीजिएगा नखून लगाकर। अगर नखून लग जा रहे हैं लौकी में तो लौकी बहुत ही अच्छा है, तो आपको लेकर आना है। उसके बाद इसका छिलका निकालना है। छिलका निकालने के बाद बहुत ही बारीकी में कटिंग कर लेना है। पहले लौकी को धो लेंगे तब जो है इसको कटिंग कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने कटिंग कर कर रेडी कर लिया है। इसी पीसेस में आपको जो है कटिंग कर लेना है। एकदम बारीकी पीसेस में हमने कटिंग किया हुआ है। थोड़ा सा इसमें डालना है तेल। लौकी में जो है तेल का मात्रा बहुत ही कम लगता है और एक चुटकी डालना है जीरा और ढेर सारी लहसुन डालनी है और दो बारीक कटा हुआ हरा मिर्च। मिर्च का भी मात्रा इसमें कम रहता है, आप हरी मिर्च की जगह लाल मिर्च भी ले सकते हैं। उसके बाद सारे लौकी को इसमें ऐड कर देना है और ऐड करने के बाद जो है इसे अच्छे से मिक्स कर देना है। साथ ही आपको डाल देना है हल्दी पाउडर और नमक स्वाद अनुसार। देखिए इसमें कोई भी मसाला का यूज नहीं करना है, इसे अच्छे से मिक्स कर देना है। और मिक्स करने के बाद कवर करके इसे तीन से चार मिनट के लिए कम आंच पे पकने देना है ताकि ये पानी छोड़कर रेडी हो जाए। तो यहाँ पे तीन से चार मिनट हो गए हैं और देखिए इतना पानी जो है लौकी छोड़ दिया है। पानी अच्छे से हमने सुखा लिया है और lauki ki sabji जो है हमारी है बनकर तैयार हो गई है। तो अगर आप मेरे वीडियो पर नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। एक मैं लौकी को दबाकर दिखा रही हूँ, देखिए कितने अच्छे से जो है मसल जा रहे हैं। ये लौकी जो है अच्छे से पककर तैयार हो गए। देखिए सबसे मेन काम है लौकी को, इसको कम आंच पे पकाएंगे तो लौकी का जो पानी होता है ना वो छोड़कर रेडी कर देता है, तो जो है लौकी आप बहुत ही टेस्टी बनती है। अगर ऊपर से आप एक्स्ट्रा पानी डालेंगे तो वो सब्जी आपको अच्छी नहीं लगेंगी। तो आप जब भी lauki ki sabji बनाइएगा उसका कम आंच करके ही बनाइएगा ताकि लौकी का ही पानी इसमें सोखेगा तो lauki ki sabji अच्छी बनेगी। तो कमेंट में लिखकर ज़रूर बताइएगा कि ये आपको रेसिपी कैसी लगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thanks, bye.